पागिस कान पर मज्म जाओ पूरे रहीने का हिशाब लगाओ पागिसान पागिसान बिल्याद अब नामे के नाजीन और सावाइन को पुशाम देख रहते हैं, मैं हूँ जबार हमस्विकी, मैं हालिया कैसर, सब्सक्त परें नज़र दालेंगे हैं वाइंसपर्ग. मुल्क को बैकेश मुश्किलाद के हल के लिए चीजेस्टिस से मिलाखात की, कोई जाती बात नहीं हुई, चीजेस्टिस इसके गवाँ हैं, मुल्क का पर्यादी बंगेश्ट पिंग को ड्यार पक, ना बगालतों से इंसाथ की कोई तवक्व नहीं है, इतना पक्ति मुद्द का आखरी मिनिट की पूरा करेकी, साने की बंगाबात में पैसे की सियासत तो रोपना जिहाद समझता हूँ, वजिर्यादम शाहिद काफानबासी का सरगुधा में अजामी इस्टिमाश से सिदा, वजिर्यादम का सरगोड़ा में कार्डियालोजी सेंचर और जाज संसूरे का इस्टिमाश सरगोड़ा में ग्यारा अरजवपह की लाज़त के मुदादिक मिल्चबों पर काम जारी है, काधिना की निक्तारी कमिटी तरफा, के येर्स पादर लिमिटेश के शेर, चिंजाई एलेक्स पादर की परोज़, आर पागिसान को मिल्स की निक्टारी के हमाले अचे, भुषकरी को मोर पर फॉप. कराक्शन का उजाम लगाने वाले सुबूत भी दे नाज के अहम गवा वाजिज प्लानित तमान पुल्जामात की परदीज कर दी परदीज मुशरब को एक दिन कानुन के गधारे में आना होगा कायद मुस्लिक मुहम्मा कर वाशरी करीज संदी के परदीज की समाथ, पीब, पुल्तवी, तकीलो शफाई, इस तखाशा के गवाब आजित जियाफ और जिरा जारी रखेंगे आम जान चुकी है कि इसके आग की मपद्ना है चिए प्लाज की वजित प्रदीज पेश नहीं किया प्लाज के वजिर हमलकत मर्य मौरंगे सुपीं तोर्क में बानिया लदीज के खिराफ पहीं अदालत के इसकी समाथ 16 अपरेल तक मुल्कवी बेज़ाकात से गवाहों के द्याना कलंबान, जिरा लुकंबा सेट प्लाज की मामे की पालिस्टी का ऐलाम कर दिया, अगले दो महती ने शर्म मनाथ 6 से 70 बरकरार रखने का प्रेस्टा आजा पश्मीर में सरदारी के मकाम पर मसाफिशी तर्या नीलंड में जाकरी पाँच अफ़ाज जाना है, साथ सफ़्मी इस्टाइली पाँच करें हटे फलस्टीने पर मुझालिम का सिस्टा जारी, उगज़ा में खाबस पाँच की चैनकों से शदीद गुरबारी और फलस्टीनी शहीद सेंक रूज अखने प्रूज का जबादी इख्राम, साथ अम्रीकी सफारतकार मुल्क डदर, सेंटी फेस्ट में अम्रीकी कौंसल खाना बन करने का एलान, मताबद ज्यार्थी सफारतकारों को भी मुल्क छोरने का हुकम प्रूज की सिरीज वस्ट इंडियस के कीम कल करा की पहुचेगी, माचिस प्रूज में कौनी टीम की दूसरे रोज भी प्राचिक, माचिस यकिन दो और ती एपल को खेले जाएंगे, तुरी प्रूज कोश्ट पर पर आहे राख पाजिसान वस्ट इंडियस के भी प्रूज काइनल जैसी सिकुरिटी दी जाए की, से पहँचेगी के शाम साथ पर जे तक स्टेडियम में एंक्री होगी, बजूर अतलाक सेंड और सेकुरिटी हुकाम की जिस्टेपिंग स्टेपिंग वस्टेड प्रूज की जिस्टेड़ कि पर एंक्रीफटी जिस्टेफ और सेकुरिए झाल झाल अरब कर्दों की तफसीर सबस्ते पहले आपका आगाह करेंगे वजुर आजम शायथ का कानवाची ने कहा है कि मुल्क और पेश मुश्किलाथ के हल के लिए चीफजर सिस्तम मुलाकात की और उसी तनाज़र में उनने कुछ और आहां बाते भी कही उनका कहना था कि सुरापात में कोई जाती बात नहीं हुई और इसके गवाफ़ फुद शिफजर सिस्तम है उनका कहना था कि मुल्क का फर्यादी बनकर सप्मिन को गया था ने बडालतों से इंसाफ की कोई तवक्व नहीं है और हुकुमा तप में मुद्ध का आखरी मिनिट भी पूरा करेगी साने के दखाबात में तैसे की सियासत को रोखना जिहाद समझता हूं वजिराजम के तर्गोड़ा में अवामी इस्तिरा से ख़ता की तफ्सिर बताएंगे वजिराजम की इस सिपोर्ट मेंगे वजिराजम शायथ हाकान अवासी ने शाहिनों के शहर पहुंचने पर मुखलफीन की तरफ से पहलाई जाने वाले तमाम शकूक और शुभात जाहिल कर दिये चीफ जिस्टिस अफ पाकिस्तान से होने वाली मुलाकात चेर्में सेनेट के बारे में बयान, हकुमती मुदत की तकमील, बरवक्त इंतिखाबात का इनिकाद और नेव मुकदमात समयत हर अहम मौामले पर मुखलफीन को भरपूर जवाब दिये चीफ जिस्टिस से मुलाकात के बारे में वजिर आजम शायद खाकान अबासी का कहना था कि मुल्क को बरपेश मुश्किलात के हल के लिए वो मुल्क के फर्यादी बनकर सुप्रीम कोड गए अगर मुल्क के अंदर को मुझकदा बदर आती है मुझक पर यह लाज़ें आपके बिलू उन मुझकदा तो जूर करने की कोशिश करूं मुल्क सबसे हैं अगर हम अपने अपने कमरों में बैट गाए एक दूसरे बात ना करे तो मुल्क कैसे चलेगा मैंने उन्हें राप्ता किया और इनका जुरूर कशीब ले आए दो गिंटे बात चीश होई मुझक अमीद है कि उन्हें मेरी बात को समझा होगा बने उनकी बातें में उनकी बात की और पर किसी ने बियान लगाया के फर्यादी बंग कर गये कि अधिर वे तो मैं तुर्पर रियादी बंग गया ना इस मुल्क का फर्यादी हो एक बेटरी का अधिया पर रिचार्मिन सेनेट के हाले से अपने बयान का दिफा करते हुए बजीराजम ने दो टोक अलफाज में कहा कि उन्होंने माजी में भी इस किसम की स्यास्यत की मु काबला करेंगे जो लोग पैसह कर शेनेटर बने हैं इस हैं इस इस भी कर नहीं करेंगे तो ना मुल्ब में सासथ को उड़त मिलेगी, ना वोट के बुकार होगा, और ना एमुल्ब तरकी कर सकेजा। मैं इस बुराई के खिलाफ इसको रोगना, इसके खिलाफ बात करना जहाद समयता हूँ। साथ वजिराजम मुहमद नवाश शरीफ के खिलाफ कर्प्शन इल्जामात को मस्तरत करते हुए, शाहिद खाका नवासी ने कहा कि उन्हें नेव अदालतों से इंसाफ की कोई तवक्व नहीं है। इसके खिलाफ इसे लगाए जाते हैं जिनकी ना सिर होता है ना पैर होता है। ना कोई लोग आते हैं ना गवाँ आते हैं जो कह सकें कि कोई जब्दी हुई है, कोई खराबी हुई है। वजिराजम शाथ खाकान अबासी ने कहा कि हकुमत अपनी मुदत का आखरी मिनट भी पुरा करेगी और आवाम की खिद्मत जारी रखेगी। जलाई में गालम गलोच की सियासत दफन हो जाएगी और लोग कारकरगी की बन्याद पर मुस्लिम लिबनून को दोबारा पहले से ज्यादा अक्सरियत से काम्याब करेंगे। वजिराजम ने सिर्गोदा के लिए वीमन इनिवस्टी, चैंसर और चिल्डरन हस्पताल के क्याम समयत बाकी मांदा इलाकों को गैस की फरहमी का एलान किया। इससे पहले वजिराजम शार्गोदा शाकान अबासी ने सिर्गोदा शेर को गैस की फरहमी के लिए हाई प्रेशर पाइपलाइन के दो मनसूबों और डिस्ट्रिक हैटकॉटर असकाल में चोधरी अब्दुलहमीद का आडियालिजी सेंटर का भी इस्ताह किया। जिराजम शार्गहान अबासी ने स्रगोदा चेम्बर आफकामर्स और मकामी अमाईदीन के वफ Dust से भी मुलाकात की। मुलाकात में शेर में जारी तरक्याती मनसूबों और इलाके के मसायल पर तबादला खिया गया ह। व्जिराजम ने वफ्द को यागय के मसायल के हल के लिए हर मुम्किन तावन की यकिन दिहानी कराई। रियाजबर की पाकिस्तान ट्रेलिविजिन न्यूज़ और अब पावर काविना की निच्कारी कमेटी के इश्रास के लिए। इस्वाबबड में वजीरियाजम शाहिद वाकान अबासी की जिर्स अबारत में केईएस पावर लिमिटिव के शेयर्य संगाई अलगुक के लिए को फच्रूर को वर्ण की अश्रास किया गया कि निच्थैनल सेक्यरिटी सेटिपिकेट काईशा विपागी काविना की तूसी के बात किया जाएगा। माचिर जाएगा। करॉप्शन के अल्जामात लगाने वाले सबूत भी धें ऐसे साब अदालत में मेडिया सटारस में गुफ्तबू करते हुए मुसमित मून के कायद महांब दवाशरीफ ने कहा कहते है साब सबका होगा और हर्ष सूरत होगा परवेज मुशर्फ कर टाइल अपने मंदख की अंजाम को पहुचेगा और उन्हें कहा कि हालात तब्दील हो चुके हैं परवेज मुशर्फ को एक दिन कानून के कटहरे में आना होगा वाकिन मुद्लीन के कायद ने कहा कि नाथ केस सबसे अहम कवा राजिस ब्याने मुझ पर तमाम इल्दानात की तर्दीद कर दी और उन्हें कहा कि मुरे खिलाफ केस में कुछ नहीं जिन्मी राफ्स बनाने की क्या तरूफ़त थी मुहमद बनाश शरीफ ने कहा कि अगर सोजा देना मक्सूद है तो मोड़ा नाम NICI रेंटल पार केस में डाल दे इसी तरह ये ग्रामा मंदख ये अंजाम को पहुँच सकता है और उन्हें कहा कि हस्तन अगस्तर नावास कभी वजिराजम रहे नहीं वजिर तमाम केस किर्फ हमारे खांदान के कारोबार के गिर्द खुम रहा है तो मतलिक लूम की रहना मारियम नावास ने कहा कि हमने तबाम मनिक्रोज जो आईटी के सामने रगती है राबिट रेडले का बयान सब के सामने है आफरे जिन्नी राफरेंस में सब कुछ नावास शरीफ पढ़ान दिया गया परतसाफ अबालत इसकाम अबाद में शरीफ खांदान के सलाफ और विन्फिल्ड रेफरेंस की समात में इस दखाजा के गवाँ बाजज जिया के दियान पर जिरा आज भी जारी रही साथ खुजर राजम मुहमद दवाज शरीफ, मरीम नवास और रिटाइट के पिन मुहमद सक्तर अबालत में पेश हुए केस की समात जैज मुहमद बशीर ने की वकील स्थाई खुजर खुजर फारिस की जाने से जिरा के दौरान इस अगासा के गवाँ ने बताया कि मुश्टका तर्थिकाती दीन ने मुटपिकार राइस से जेरी फ्रीमन को सवाल नामा भिजवाया था लेकिन बराहराब ख़तो किताबत नहीं की गई बलके बतामिया में सोलिसिटर की खिद्मात हासिल की गई वाज़ जया ने बताए कि हमारी तफ्टीश और दस्पाविजात के मताबख गर्थ स्टील मिल के कांट्रेक्ट की तस्दीख नहीं कराई गई इसके रागा जियाई टी ने आहिली स्टील मिल से मतालिख भी किसी से राबता नहीं किया आहिली स्टील मिल के 1980 के माहिटे के तहर 25 पीसर रखम कैश वसूल की गई लेकिन रखम के अदाएगी से मतालिख किसी से राबता नहीं किया गया कि वाज़ जया के बियान पर जिरा आइंदा समाथ पर भी जारी रहेगी वाज़ जया के बियान ने शरीफ कांदान के मौकिफ को तक्वियत दी है इसलाब के वज़म अम्निकत मरिया मारख जेट ने सामगाद में मीडिया से गुफ्तूब करते हुए कहा कि जे आई टी के दाज़ वगा की इल्जामात बे बुनियाद हैं और इसके हवाले से कोई भी मुसर्पिका दसाविजाद सामने नहीं लाई गई तफसिल बता रहे हैं तसवगर अरफाद शरीफ हांदान के खिलाफ नायब रफसाइंसिस की समाद के बाद मेडिया से बादशित करते हुए मरिया मोरिंज्जेड ने का कि पिछले तीन दिन से वाज़ जिया ने जो बियान रिकार्ड कराया वो कोई भी चीज साबित नहीं कर सके जीरतलात ने का कि पूरी कौम ये देख और जान चुकी है ये करप्शन और बादनवानी का नहीं बलके स्कास्री मुगदमा है शरीर कान भान दान के एजिए towns जो इन दिये थे और ये आजूपा कहा जाता रहा के बिया तो ये आघ कब करमने कर रही है लाला यूसर जई के पाकस्तान के दोरे के वाले से एक सवाल पर वजीर इतलाथ ने कहा कि आज मुल्क में वो लोग वापस आ रहे हैं वे दशित गर्दी का निशाना बनकर मुल्क से बाहर चले गए थी मलारा पाकस्तान का फखर है और वो बच्ची जो दैशित गर्दी के खिनाफ कुछ खड़ी हुई और आप देखें कि पिछले चार्थ साल की नौजीदा हकूमत और मुहमद नगाशरीट के विजन के मदाबद दैशित गर्दी में कमी आई है तो दैशित गर्दी की जंग अर है और इसी हिए और इस तरहां हो चुपार है मुल्क पिसके अंदर भी बहुत तकर बाची है लॉइंपोस्में डेजिन का भी इसके अंदर के साहर है तो साजित आप पर दिशित गर्दी का हात्मा तरजीहात में शामिल था आज मुल्क में दो हजार तेरा वाले हालात नही देहे गए मुल्क तरवक्त में के बाची है मुल्क पाकिस्तान नंबर वन डेटा नेटवर्क जॉंग 4G, A New Dream प्रफेक्सेल के चांते मत जाओ और पूरे रहने का हिस्तास अगाओ प्रफेक्सेल आप सबका काप मेरी जिम्मादारी है पस आपका पूर्ट के यार ना जाए ना वो कची सड़क समझो पक्षी एक मिनट हमारा भी ये काम है लगता है कोई बड़ा काम है जी अंकर, बहुत बड़ा काम है मेरी तालीम आप ही बताएं, हम ऐसे स्कूल में कैसे पढ़ सकते हैं क्या आपके बच्चे भी ऐसे स्कूल में जाते हैं धरत है, हम वोट देने तो स्कूल जाते हैं मगर अपने बच्चों के तालीमी मसाइल को भूल जाते हैं मायारी और मुफ तालीम हर बच्चे का हक है और ये हक आपको वोट ही दिला सकता अब अच्छी तालीम दोगे तो वोट लोगे अब नामी में एक बात प्र आपका खिर मक्तर है मजीद ख़बरों में आपको अगाह करेंगे है तिसाब अदालत में स्थाल्टार के खिराफ जिन्नी डाप्रिंस में शरीक मुल्जमों पर आज भी फर्दे जर्म आज ना हो सकी और केस में नामतद मुल्जमां सईद एहमाद, नाईम महमूद और मनसूर रजा अदालत में पेश हुए लेकिन उनके वकील हश्मत ख़बी पेश ना हुए समाद के दारान नामतद शरीक मुल्जमों ने अदालती हुकम पर 10-10 लाक रुपे के जमान ती मश्रके जमा कराए आएंदा समाद तो एक्षिल को होगी अब सुलते हैं सुप्रिम कोड की जानल मुस्मिक दून के रानमा दानियाल अदीज के खिलाफ तोहीन अदालत केस में इस तवासा के गवाहों पर बेयानात करमद होने के बाद जिरा मुकमल हो गई है जैसिस शेख असर साइथ की सबराही में तीन रुकनी बेंच ने समाद की बत और इस ते वासा एड़ेशनल एटरनी जर्नल के तरफ से दो गवाह पेश हुए पेंड़ा के डारेक्टर जर्नल मॉनिटरिंग हाजी आदम ने दानियार अजीज की निजी टीवी चैनल पर नश्र होने वाली तकारीर की तस्दीग की दूसरे गवाह रुसामा दुनिया के रिपोर्टर साजेज हुसैन ने जिरा के दौरान बताया कि दानियार अजीज ने पी आईटी इसकामबाद में अपनी प्रेस कांफरंस के आखिर में निग्रा जच के हवाले से बात की थी जिसके बाद उन से वजाहत लेने का मौका न महलत देते वे वे वाज़े किया कि अगर कोई गवाह पेश करना मकसूद हो तो इस हवाले से दर्खास पर वक्त दी जाए यहाँ को बताएंगे लंदेन में मुस्लिम लिगनून के वाक्त में वजिर आला पंजाब महामा श्यभाशरी से मुलापाद की इस वाज़े पर गुफ्त को करते वे वे वजिर आला ने कहा कि मुस्लिम लिगनून की हुकूमत आवाम के खित्नत पर यकिन रखती है इसी दर्खते के पेशन अज़र सुवे में भरपूर सरफ्यादी काम कराए उन्हें ने कहा कि मुफ्त कान अपने सुवे में बत्तरीन कारकरदगी पर सिर्फ जूट बोलकर आवाम को गुमराख कर रहे हैं पाकिस्तान की तरफी के दुश्मन अनासिक को दोहसार अठारां के इंतकाबात में नाकामी का सामना करना पड़ेगा मैंना शुका शुका शुरिफ ने कहा कि मुस्लिम लिगनून में मुल्क को आगे ले जाने के लिए तवानाई पहरान बिमार में इश्चत और तबाह हाल इदारों की बहारी के लिए भरपूर एक्तामाद के जाइन शीफ ऑफ स्टाफ कमेड़ी के चारमेण जनल सुबर्मे मुधायात में कहरा में मिसर के सदर vibration प्रिफ सीछ से मुल्कात की आइस प्रिफ की मुताब़्क मुल्कात में दो तरफा स्ट्रेटिजिक अमूर के हवाले से तमास हैखाल कियागया मुलागास में खिर्दी की स्ञिक्योरिटि सुरति हाल सर्फी कुफ्त गूई जर्रल्स बार्मे मुधायात में मिसर के वाज़ के सर्बरा से भी अलायधा-ग्याधा मुलादी की पाकिस्तान और भारत ने सिपारतकारों के मामलात को 1902 में के सिपारत मुहायदे के तहट हल करने पर इतफाक किया है पस्रेकार्जा के तर्जमार महम्मद हैसल ने कहा कि दोनों मुमालिक की दिर्मियान सिपारतकारों को हिरासा ना करने पर इतफाक राए हुआ है और मुटाल का मामलात को बहामी अताम तक्हीम से हल करने का आया रखिया जा है कराची के मिज़ी युनिवरस्टी में बंती तस्वीर कशी से हट कर उमीद की किरनों के मौज़ू पर सेमिनार हुआ सेमिनार से आजाद कश्मीर के सदर सदार मसूद खान और मुस्मिन विग्दून के रहनमाद सेनिटर मुशायद हुसें सेयद मी भी खिदाब किया तफसील से मैं आगा करेंगे अली असफ़त अदा सेमिनार से खबाब करते हुए आज़ाद कश्मीर के सदर संदर्मसूद खाने कहा के मसलाइ कश्मीर पाखस्तान और भार्ट के दर्मयन तनाज़ाद की बन्यादी वज़ा है इसके हल तक गुनों मुल्कशों के दर्मया-देगर तनाज़ात बनौंतर नहीं हो सकते पाकिस्तान मुस्लिक नून के रह्मा सेनेटर मुशाद हुसेन सेयद ने कहा कि कश्मीर में भारती जारियत को देकर दुनिया को भारत का असर रूप समझना चाहिए उन्हें कहा कि काईज जब मुश्मी जिना ने कहा था कि पाकिस्तान आलमी सियासत का महवर बनेगा फी पे की सूरत में काईज जब मुश्मी जिना की बात दुज्छ थाबित हो रही है सेमिनार से साबिक वजीर खजाना डाटर सल्मान शाह, साबिक वफा की वजीर सानिया निश्टर और दीगर मुकररी ने भी खताब किया और मुक्त में होने वाली मुस्बत पेश्रफ और उसके दूरस नताइच परोशनी डाली अलियर सारभाप, पाकस्तान केलिविजन न्यूस, कराची कश्मीर में जहां भारती मखालिम जारी, वहां जिद जहते आजादी भी उसी शद्वमत से जारी यहां बात करेंगे माकुदा कश्मीर में जारी इसी जो तहरीच है उसके हवाले से, माकुदा कश्मीर में कुल्गमाटी वुरिक कांफेंस के जार्में से, देर गिलानी ने कहा है कि कश्मीर यावान अपने नाकादे तनसीख खक, हक के खबरादित के हुसूल तक थादित से, अली गिलानी ने जामे मस्जद हैदपूरा में खिताफ करते हुए कहा कि आठ बरस ते बरान पहली बात नमाज जुमा अदा करनी के जास्त नहीं दी गई खादित इंतजानिया ने उन्हें दो हजाद बैस से मसलसल घर में नजब बंकर रखा था प्रियो शेर्में ने कहा है कि भादी तफल्यत से आजादी के लिए एक नई हिकमत अमली मुशावदत के बाद जल पज़ा की जाएगी जिसे पहले सेद अली गिलानी के रहाई की खबर प्हलते ही, खबातिन और बच्चों की बड़ी तादाद, उनका की खेप सुनने के लिए जामे मस तहुच गई जामे मस तहनचने पज सेद अली गिलानी का शामडार इस्तवाद से खाल हुआ कि वो मुझाहमती रहनमाओं को फराहम की जाने वाली पुलिस सेकुरिटी वापस वे ले इस मसेले पर इसके आसर बंद करें उन्होंने का कि नैशनल इंवेस्टिगेशन एजन्सी की तरफ से मुझाहमती खौदत की गृतारी से इनके आजम को तोड़ने में नाकामी के बाद अब भारत आज़ारी पसे रहनमाओं को फराहम की जाने वाली पुलिस सेकुरिटी के हवाले से प्रोपगेंडे कर उतर आया है कुल जमाती रुट कॉंसेंस के सीनियर रहनमाओ तहरी के हुरियत के चैर्में मुहमद अर्शक सहराई ने सिर्जर मीर के इंटेवी में कहा कि तनाज़ के कश्मीर को अकवाव मतहदा की करादादों के तनाज़र में कश्मीर आवाम को हख और रादियत दे कर हल किया जाना चाहिए उन्हें भारत की तरस्ते देनिश्व शर्माती कश्मीर के बारे में बतार मुटाक्वाद कार की तकड़री के एक तर संजीत अक्ताम करार दिया मुहमद यासिन मलिक, मुहमद जिस्त नकाश, हकीम अब्द रशीद, बिलाव सुदीकी, जाविद एहमद मीर समय्द, बीदर मुझामती रहनमावने, शहीद अश्वाद मजीद मानी, शबीज सदीकी, जलील इंदरादी, जौकर अब्दलाहद कुरू और दीगर कश्मीरी शहदा को शानदार खराजय अकिद पेश किया, मुहमद यासिन मलिक ने स्री मजर के लाकि सोरा अचाव में एक इज्तमा सा किताब करते हुए कहा, कि कश्मीरी अपने अंदर इत्धाद और जज़दी के जरिये, आज़ादी की जित ज़द में कामयाबी से हमकिनार होंगे, बादी कोसिस में जिला राज़री के लाकों, सुंदर बनी और मौशहरा हमी मसलसल दूसरे रोस भी तलाशी और महासरी की कारवाईयां जारी रखी रखी, हुर्या तरह मुकारम अद्वादा ने स्रामबाद के लाफ मरहामा संगल में अवामी इस्तमाश के रदाब करते हु लिए उनकी जमेदारियां याद दिलाने के लिए शेफील्ड में एक रैली बिका लिए पेश की दुनिया में पाकिस्तान की पहचान, हिम्मत और होस्टी की मिसाल मलाला शुसफबई पांच साल बाद अपने बतन रापिस आई है जल्म और जबर के खिलाफ ड़च जाने वाली मलाला दुनिया भर की लड़कियों के लिए एक मिसाल बन चुकी है जब के मलाला पाकिस्तान पहुंची है, मीडिया पुस्टान सोशल मीडिया में उनके बारे की थो मजी हुई है कौसीर से नागार करेंगे हमारी नमाहिंदा नंदा सुहेल वेल्कम हो मलाला वेल्कम हो मलाला आम के नोबेल एवर्ड हासल करने वाली बुनिया की कम उमर तरीन शक्सित मलाला यूसफ जई ने सारे पांच साल बाद अपने वतन में कदम रखा तो पाकिस्तान की मर्टी की खुश्भू ने उन्हें दजबाती कर दिया मलाला यूसफ ने जब से पाकिस्तान पहुंची है तीवी चैनल्स और अफ़बारों में लर्कियों की तालीम के फरोग और देशतगर्दी और इंताहा पसंदी के खिलाफ इनकी सोच को उजागर करने का सूसला जारी है पूरे दुनिया के मीडिया समय सोशल मीडिया में भी मलाला की फालूइंग करोडों में है मलाला दुनिया की उन चंद शक्सियात में से है जिनको ट्विटर पर चन्द घंटों में लाखों की तादाद में फॉलो किया गया मलाला ने सोशल मीडिया को दुनिया भर में तालीम, खुछूसल गरीब और पस्मांदा मुलकों में लड़कियों की तालीम के फरोग के लिए इस्तमाल किया पाकिस्तानी अवाम की वासे एकसरियत मलाला को लड़कियों की तालीम के फरोग के हवाले से जुरत और बहादरी की जिन्दा मिसाल कराद देते हैं जापेशन के लिए अचि oportun haar लड़कियों के लिए लिए खुछी जियों आधनी इस जोती मार दिखा एके लड़कियों ए लड़कियों के लिए मलाला गाबाईश है, मिंगोरा सवात है, जहां इन्होने तालिबान के मजालिम को बेरूनी दुनिया तक पहुचाने के लिए गुलमकई के नाम से अपनी तहरीरों का सहारा लिया, जिसे दुनिया भर में पजीराई हासिल हुई नमरा सुहील, पाकिसान टेलिविजिन न्यूस, इसलाम अबाद सांगला जिल में तरक्याती मनसुबां के इसकताई तक्रीब से सब्सक्राइब करते हुए उमूर कश्मीर और गिल्जित पंजिसान के वजीर चौती बजीजिस ताहिर ने कहा, एक मुस्टिमिक दून के हुकूमत में मुल्क को तरक्यास्ता बनाने के लिए मजबूत दुन स्क्राइम की अदालत में एक बार तिर सुफरू होंगे, ख़दों का ये सिर्फला जारी रहेगा, आप से मनाफास होती है, मुक्त सिस्फ़े वक्ते के बार, हमारे साथ रहे हैं। स्क्राइम के लिए रहे होती है, मुक्त स्क्राइम के लिए रहे हैं। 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 जांपोर जे, अन्यू ड्रीम अवामी इस्टेमा से खताब करते में कहा कि अन्हे एक सौबतीस के तमाम इराखों में एक अड़ रोपय से जायत के फंक से जूर जास औराखों तक गैस टराहनी को यकिन बनाए गया और बिश्ली की बिलाख आत राहनी के लिए पांच नए फीडर अपड़ेट किये गए उन्हें निकाए कि मुस्विक दून के खायद नवाज शरीत के जल्सों में अवाम की शिर्कत इस बात कर स्थबूत है कि संट 2018 में अवामी खित्मत और मुल्की और खुशाली के लिए काम करने वाले ही कामियाब होंगे मैं आपको बताएंगे इस्वाद में ख़गाने के बारे में वज़िर आजम के मुशिर मिफटा इसमारी की सदारत में होने वाले इश्रास में माशल हायवे अफारिटी के मानी अमूर का जायज अलिया गया ख़गाने की वज़िर ममलिकत राना अफिल खान भी इश्रास समाजूद थे इश्रास में चार्मेन अनेच्रे ने मुख्लिप मनसूबों के हवाले से तप्सीली ब्रेफिंग दी बश्रास में ख़गाने ने ख़गाने की कि बन्यादी रान्च और मवास्वाति दापतों के जारी मनसूबों को गर्दत मुकमल किया जाए गुज्राट में फ्री सर्जरी केंप की तखरीब से ख़गात कर देविन साने हकूब के वजीर मम्ताज अहमत तारड ने कहा फ्री सर्जरी केंप में सेंको बच्चों का चेक अप और साफ सिजाइड ऑपरेशन की एकाए ओपियफ वैली के एलाटीस को मालिकाना हुकुक की लेटर्स दे दिए गए है सब्सक्राइब पाकिस्तानियों के वजीर मम्लिक्त अब्दर रह्मान खान कांजू ने इस क्यामाबाद में तक्रीब से ख़ताब कर देवे कहा कि मौजुदा हुकुमत ओवर्सीस पाकिस्तानियों की फौलाह बहबूत के लिए दिन रात पेशाइड है उन्हें ओपिएफ डैली जॉन 5 के सेक्टर A, B और E के अलाउटियों को मालिकान हुकुक देने के अक्ताम को सराथे ले कहा कि इन सेक्टर्स की बरवक्त तक्रीब से उवर्सीस पाकिस्तानियों के एतमाद में इस्दापा हुआ जिसके बाइस वो मुल्क के अंदर अपने घर का खाब पूरा कर सकेंगे कामी स्वामती के मुशीर मासिर खान जन्जुवर से फ्रांस के सफीर मार्क प्रेटी ने इस्लामबाद में बलाकाद किया और दाहिमी ताव़न और इलागाई स्वामती की सुरत हाल पर तबादा स्याल किया पाकिसान की कोशिशों को सराते हुए कहा कि इंसदाद दश्रगदी के लिए दुखाई और इंटेलिजन्स ताव़न को मजीद फरोगते ना चाहते हैं यहाँ आपको बताएंगे इंफ्रमेशन टेक्नालोजी की वजिर मुम्लिकत अनुश रहमान से नेजी कंपनी हवावे पाकिस्तान के वफ ने इसलामबाद में मुलाकात की मुलाकात में मुबादादा की संदाट टेक्नालोजी के फरोग से मतालिक मूर पर दबाद रहे खाल हुआ बस ने समाजिर मौशी तरकी के लिए टिकनालोजी के इस्थेमाने फरुख के हवाले से वजिर ममलिकत को ब्रेटरिंग दी बस्व ठेमाने पर मौशी मौशी तरकी के लिए इस्थेमाने Koreanboro के लिए तरुख के लिए इस्थेमाने के लिए इस्थेमाने हिर्टरुब को इस साल जरी में दी पियो उबर टेकनालोजी इंटरनाशनल के माबैन होने वाले मुलाकात की पिश्रफ परार दिया और उने कहा कि BISP के पास मौश्री की गरीब ख़वातीन का मुफ़निद डाता मौजूद है जिने इस शरातदारी के जरिए बाइस्थ रोसकार के मौफ़े महाया किया जा सकते हैं इस लाके पर दिस्तुकू करते हुए वजिर मुम्लिकत अन्मर चाहतली ने इस शरातदारी को मंफरत परार दिया और अन्यकार की पाकिस्तान मेरफ शरा टेक्सी सावर्स के लिए एक गेंचेंजर होगा वजिने मुम्लिकत अन्मर चाहतली चाहतली के तहट मसहखीन को मोटरवे पुलिस की जानिट ने ग्रावर्वर्स लर्निंग और लाइसंस की भी पेश्गर्श की है यह आपको बताएंगी कि एक तसादी रहादारी मनसुबे के तहट अबताबाद में शिम्ला चनल की तामीर चाहतली है उनका कहना था कि अबताब बन्यूल का मनसुबे जून 2019 तक मकमल कर लिया जाएगा जिसके अबताब चाहतली की ट्वेबर का मसला हमेशा के लिए हाल हो जाएगा मुस्मिली की कुमत और मवास्री के विजन की जो साबब ली बादम के विजन की आज तक्मीन हो रही है और नेचे हो काम पर जोर दिया कि वो इस मनसुबे की तक्मील जल्ब जल्ब करें इस मौश्म पर नेचे और चीनी हो काम ने जिप्टी स्पीकर को जारी काम पर ब्रीफिंग दी और उने ने काम के मैयार और इफ्तार पर तत्वे का इजार किया ठीकर की तक्मिल से मुल्क में एक्सादी और माशी तरकी को फरोग हासिल होगा इज़ान एमद, PTV News, एप्ताबाद यहां उसको बताएंगे मतहदा अरब अमाराद के सफीर हमद अबैद अल्गादी ने कहा है कि UAE और पाकिस्तान के तर्मियान बरीना तालुखात है अबैद अल्गाद ने इसलामबाद में PTV News सेंटर का दारा किया सबस्टाज का अल्गाद पहार सब्गाकिस अल्गाद noisy सबस्टाम्डास को को सबस्ट dalla ओताव सबस्टान KENNE and make another economic relation. It's really important to make this relation more sustained in the future. पाकिस्तान टेलिवियन कॉर्पोरिशन के दर्मयान तावन और इस्तराग के तरीकों पर तबाला ख्याल किया गया. पाकिस्तान और मुताहदा अरब अमराद के दर्मयान देरीना बरादराना तालुकात हैं. यूएए में कثीर पराद में पाकिस्तानी रोज़गार से वबस्ता हैं और मुल्की तरक्की में एहम के दार अदा कर रहे हैं. अमज़ गली पाकिस्तान टेलिवियन यूज इस्लम अबाद. तो सिर्वाद आपने व्यज़े की. नौरीम किसी भी मिल्की तारीफ हैं सकाफ़त को जागर करनी के लिए टीवी, रेडियो, थियोटर और फिल्म का कलीदी किर्वार है. नौरीम समाजी मतायल के हल के लिए भी पाकत वर दरीन मीडियम है. कराशी में जारी पाकिस्टान International Film Festival में दुनियों भर के फिल्म साथों की बनाएगे फिल्मों में भी समाजी मतायल और उनके हल पर राष्णी जाली जा रही है. तसीर से नागा करेंगी नौरीम आसर. चारोजा इस फिल्म फेस्टिवल का मकसद बैरलोका में फिल्मेकर्स और इनके काम को पाकिस्टान में रूशनास कराना, मुल्के और गार मुल्की फिल्म साथों के दर्मियान आईएस के तवादले के साथ-साथ एक ऐसा प्लेटफॉर्म भी मुहिया करना है, जहां को प्रोडक्शन को फरुग दिया जा सके और पाकिस्टान में फिल्म इंडस्टी की सिलाहितों को उजागर किया जा सके. पाकिसानी सिनमा के लिए एक नया रुख है, एक नया रास्ता है. I think इससे ज़्यादा healthy interaction नहीं हो सकता, and it's just fantastic. हमारा आगेज है, वो इंचाला future in films, be very bright. International Film Festival के पहले रोज मुख्ले मौजवात पर panel discussion हुआ. इस फेस्टिवल में तराण में मौमालिक से अरसाल की गई 210 फिल्मों की नुमाईश की जा रही है, जिन में डॉक्यूमेंटरी, शॉट फिल्म्स और फिचर फिल्म्स शामिल है. इस फिल्म फेस्टिवल में भारत, जर्मनी और इतली समेथ बीगर मौमालिक के फिल्म साथ शिरीख है. पाकिस्तान इंटरनाशनल फिल्म फेस्टिवल का इफ्टता, फिल्म के के पेमेर से किया गया. फिल्म के पेमेर में पाकिस्तानी फिल्म और Yog Keyमों के मशुर्व सितारों ने शेकत की पाकिस्तान के आर्टेस्टों ने फेस्टीवल के रिकात को सराओ और यसे पाकिस्तानी फील्म इंजस्टी के लिए खुश आइन करा दिया This is actually the starting point platform for everyone to showcase their talent Whether you're a director or a producer or an actor Film industry पेक्टारी है, हमारे जो क्रेटिव फिल्ड है, वो इंशाला पाक्सान के बाइर भी है, पाक्सान के अंदर भी उसमें काफी लोग और इंटरस्ट ले रहे हैं, जब आइडिया इक्चेंज होते हैं, चीज़ें आप एक दुस्य की देखते हैं, So, you know, you learn a lot. पेस्टिवल में भारत से आने वाले आटेस्टों ने भी फेस्टिवल के निकात को सराते हुए, इसे दोनों मुमालिके इंजस्टीज की तरकी के लिए बेहतरीन इकदाम करार दिया. पेस्टिवल में आट फिल्मों को नुमाईश के लिए पेश किया जा रहा है, जिनने केक के इलावा विशिंग ट्री और एक बलोची जबान की फिल्म भी शामिल है. एसे फिस्टिवल के इनेकाज से पाकिस्टान का सॉफ्ट इमिज उभर कर सामने आ रहा है, और पाकिस्टान फिल्म इंजस्टीज से मुनसलिक शक्सियात को अपने काम को बेनल अक्वामी सता पर मतारिफ करवाने के मुवाके भी मिल रहे हैं. नौरी नासिफ पाकिस्टान टेलिविजिन यूस कराची. की मुकमल आजादी हासल होती है. उनने ने का है कि साहथ ने कुछाएगे कि हुकूमत के मुस्टा इतामात को भी भरतूर तरीके से पजागत करें. इसले खान कावागारी गरावार क्ञामा कमिटी ने आहम शच्छियात की सेक्रीडी के नामरे कर bass होंelे के सिक्रापिटी अर आईटीस को आइंड आई भास में तलॉकति परफिर थीधिया है नहीं को बघाएंडे कामेSYMBY की हास इंडावृटी की जोली कमेटी का इश्Яलास करमेन के इससार की फेडरल इंप्रायस कोपरेटिव हासिंग सोसाइटी की जिनको प्लोट नहीं डिये जाये और जिन्हें डिये जाये जाएं उन्हें डिवलप करके आएंदा इदास से पहले रिपोर्ट पेश की जाए और पीन रज़ा देश्ट गर्दी फोरम का आगाज तीन अपर्ज से समझाबाद में हुका इसदार देश्ट कर्दी के कामे अधारे के नाशनल काडिनेटर एहसान गारी ने प्रेस बीफिंग में बताया कि फारूम में अमरीका और यारब समय स्पार्ट मुलकों के मन्दूबीन शर्कत कर रहे हैं उन्हें बताया कि रवासान इस पार्ण का मौदू अम्द है पार्ण का मुद्ध आलमे वराद्री को प्रेश्ट कर्दी के खिलाथ हासल की गई अपने काम्याबियों के बारे में पताना है इसलाम ने युनिवर्स्टी बहावलपूर के तल्बा के वपने को हेड़कोर्ट इसावल पिंटी का दारा किया युनिवर्स्टी के तल्बा ने पाकिसान आदमी के जवानों के साथ पूरा देन गुजारा पाकिस्तान आदमी के शोगा एक पालुपात आम्मा में तलबा को पाक आदमी के मुक्तलिक शोगों के हवाले से आगा किया दोरे से तलबा को पाक पाँच की पेशावराना तैयारियों से आगा ही गिरी तरबा के बाक्षा बंगारियों जवानों की अस्परी सलाहियतों का मुझाहरा भी दिखाया गया इस मौकिए पर तरबा के पहने का कि हमें पाफ़ाज की पेशावराना सलाहियतों पर फखर है मुकाववीन ने कहा चाओ कि थार्पार्वार्यत और दैश्ट करदी को शकस्त दी जा सकती है उन्होंने कहा कि आपकी जिन्दगी मसल्मानों के लिए मशले रहा है और एक मुकम्मल जापता हयात है कांफिसर जॉक्टर गवंपर महडी, जॉक्टर जमाल लासिच, जॉक्टर कमर हैदर जदी, आगा नईर अबास, अलामा सलीम हैदर, जॉकाया मिलसच्छा और तीगर मेज़भी स्कॉलर्स में खेताब किया यहाँ को बताएंगी, आखाएद कश्मे में बादि नीलं के इलाएं के सरदारी में मसाफ़जीत के हाद़े में पांच अफराद चामभाग हो गए है मुसाफ़ जीत मुगफराबाद से हिल्मत जा रही थी कि संगी मोड़ पर दर्या लीलंग के किनारे जा परी किस अफसोसना कादसे में साथ अफ़ाद शबीद जखमी हुए है सगराता कश्मीर सभार वसुद खान और मज़िर आसम राजा फारुक अदर खान दे हादसे में तीन ती जानों के जाद पर गहरे रंच पहजार किया जामा कफाय के वस्था के लिए फ़ारी इंदाग और जखमियों के बेहतरीन इलाज मालचे की हिदाए की है जामा के लाके कलाशी में सबक किनारे बंधमाकी में दो पुलिस अहिए और तीन जखमी हुए है जीपियों डॉक्टर जाहिद लाह हमले में महफूँ रहे तमा का उस्था वा तक जीपियों पुलिस अहिल का मसमाइट कलाशी से जीवा इसमाल खान रापिसा रहे थे जीपियों सब्सक्राइब करेंगे नमूद मुस्लिम पाम सेंटिया खजूरों के इत्वास शुरू होने वाला मसीहों का मुकद्स हफता जारी है मसीही अकीदे के मताबिक हजद इसा इसलाम की यूरोशलम में वापसी और जिन्दा असमाने पर उठाए जाने से ये हफता मन्तूब है कैथलिक मसीहों के मरकज वैटिकन सिटी में सबसे बाइश तमा हुआ मसीह अकाइक के मताबिक गुड फ्राइडर चारे जिन्दे के रोजों के आखरी जुम्ह को मनाया जाता है पाकिस्तान में मुस्लिब गिर्जागरों में जुम्ह के दिन खसूसी अबादात का सिस्टा जारी रहा जो हफते और इतवार के रोज इस तताम पजीर होगा पूरे मुल्क के अमन के लिए दौा करते हैं और यह इवेंट हम सेलिबरेट करते हैं इस मौके पर खसूसी अबादात का इंजाम किया गया और इस आल इसलाम की तारिवाद से मतलिक खसूसी तक्रीबात भी मुनक्द हुई इवादात में आलमी अम्न और ताकिस्तान की तरक्षी और खुशाली के लिए खसूसी दौाई भी की गई दुनिया भाद की तरफ तक्रीवें ने भी मतलत सकते का अगाज इत्रा के रोज ते किया था जो कि इस से तक जाई रहेगा आध गुशाईडर के हवाले से होने वाली अबाबात में मसीयों की बड़ी ताबात में शिर्कत की तरक्षी तरक्षान के लिए नियूस इस्लाहम बाच तजारती सब्रों के साथ मैं हूँ शपीक खान सबसे पहले आपको बताते हैं मॉनिटरी पॉलिसी के हवाले से स्टेट बेंग ने आएंगा दो माह के लिए शराय मुनाफ़ा 6 पीसद पर बरकरार रखने का फैसला किया है स्टेट बेंग के जाने पे जारी इलामिये के मताबिफ माली साल 2018-19 में अमूमी महगाई मुनासिब हदूद में रहेगी रवा माली साल के दोरान 11 साल की बलंद तरीन शराय नमू हासिल करने के रौशन इमकानात है इलामिये के मताबिफ रवा माली साल के पहले 8 माह के दोरान बरामदाद की नमू 12 आशार या 2 पीसद तक पहुंच गई है हकूमत के बरामदी पैकेज के नतीजे में मुल्की बरामदाद में मजीद अधाफा होगा पाकिस्टान स्टाउक एक्सेंज में मुस्पत रुज़ान रहा और हंडर इंडेक्स 45,604 पर पहुंच कर 45,506 पर बंद हुआ इंडेक्स में 70 पॉइंट का अधाफा हुआ पादार हिसस में 357 कंपनियों के शेयर से गारबार हुआ जिनमें 246 कंपनियों के शेयर से कीमतों में अधाफा 194 कंपनियों के शेयर से कीमतों में कमी जबके 17 कंपनियों के शेयर से कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई वजार एसस में 73,163 शेयर से गारुबार हुआ जिनके मालियत 9 अरब 46 करोड 73 लाक रुपे से ज्यादा थी जब के गारुबारी हजम 23 करोड 33 लाक रुपे से ज्यादा रहा और यह आपको बताते हैं आलमी मंदी में खान टेल की कीमतों में इजाफा देखा गया अमरीका में नियुज्यार की में मार्किट में लाइट स्वीट करूड ओयल की सी बैरल कीमत 56 सेंट इजाफे के बाद 64 आशार या 94 लार जब के लंदन में ब्रेंड नौट की करूड ओयल की सी बैरल कीमत 58 सेंट इजाफे के बाद 69 आशार या 34 लार पर पहुंच गई सिहनी अपाज की जानेश से नहते फलस्तिनियों पर जल्म और सितम जारी है खाजा में अकादेज इस्राइले फाज की गुलाबारी के नतीजे में मजीद साथ पलस्तिनी शहीद और स्थेंकों जख्मी हो गए फलस्तिनी से लाके में एक माध से थरापा एहतेजाज है जबकि इस चारहान अकतम से उलागे में जारी कशिद की में मजीद इशाफा हो गया है इस अपजाज का मकसद पनावजीनों को इस्राइल के जरिफजा अपज़ा जाके में वापस भेज़ना है लितार हमकदर यह है कि अमरीका की जानिप से अपने सफार्थकारों की बेदखली के अहतमाद के बाद रूस ने भी साथ अमरीकी सफार्थकारों को मुल्क छोड़ने का हुकम दे दिया है रूसी वजिर खाद अधर गालारफ की जानिव से मॉस्कों में मुताbuild Allah अमरीकी सफार्थकारों की बेदखली का मौमरा दिसक्स किया गया और इस होुले से खुकम जारी किया गया रूस ने सिन्पीचिस पर्ग में वाकि अमरीकी काल सल्खाने को बंद करने का भी अलान किया जब कि कई जौती मुमाली के सिफार्थकारों की मुल्क बदरी के हकमाथ भीचारी किये गए रूस के साथ सिफार्थी जन्मेश आमिल होने वाले तरौम मुमाली को भरपूर जवाब दिया जाएगा मुल्क बने लपामी ख़ब्रों से हमने आपका आगाह किया अब जान लेते हैं खेल के मैदान में क्या हो रहा है लेकिन इस छोटी सी प्रेक के बाद हमारे साथ रहेगा मुल्क आगाजब दिर खेलहेवा प्तिर हैं ऐसे में आपश्टों को इसकी सब्सक्राइए आफ़ी पर को सब्सक्राइब की जुर्चण करें निया कर्या के लिए मिंदम सब्सक्राइब थियों प्रेज। प्रफाइगा रही है ताकि वो कंदिशन्स पे हमहंग हो जाए नेट्स स्टेटियम कराची नौ साल बात किसी इंटरनेशनल मैच की निजपानी करेगा दफ्ताद सर्टाद अहमद और श्रोइप मली के रावा धीगर खिलादी पहीं मर्दा कराची में इंटरनेशनल मैच में इनेक्शन होंगे और पाकिस्तान के छलाब तीन मैच्स की टीटवन्टी सीरीज खेलने के लिए वेस्ट इंडीज की टीम कल कराची पहुंचेगी सीरीज के लिए वेस्ट इंडीज से तेरा रुकी स्कॉड का भी ऐलान कर गया है देशन महमद तीम की कायादत करेंगे वेस इनकेंट प्लेज एससेशिएशन के सदावर्वल हाइंस टीटीम के हमना पाकिस्तान आएंगे पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दिम्यान तीन टीटवन्टी मैच्छ यहकुंग दो और तीन अप्लेज को नेशल स्टीटियम कराची में खेले जाएंगे पहला मैच्छ पाकिस्तान और वेस्टियम कराची और इसके आथ पास के इलाकों में स्क्योर्टी के इनकाद के लिए मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए सुबाई वजीर नासिर हुसेन शाह ने कहा कि पीसल फाइनल का इनकाद हमारी बड़ी काम्यावी है जिसका क्रेडिट सब को जाता है उन्होंने कहा कि टी-ट्विंटी मैचिस की स्टीजिस के दौरान सिक्योर्टी के भरपूर इंतजामात किये गए हैं और लोगों की मुश्किलात को भी मदे नज़र रखा गया है इतवार से ये शुरू हो रहा है गर्मियां भी कुछ तेज हो गई है तो इस वज़ए थोड़ दा टाइमिंग चेंज कर दी है इसके पहले जब बारा बज़े से पांच बज़े तक का टाइम रखा था अब तीन बज़े से शुरू करेंगे साथ बज़े तक इंट्री जो होगी उसकी इजाज़त होगी दी आई जी इस जुर्फिकार लारक ने कहा कि तीनो दिन सेक्यूरिटी को यकीनी बनाने के लिए छे हजार पॉलीस एहलकार ताइनात किये जाएंगे ये वेस्ट इंडिस की टीम को भी इस्टेट गेज का दरजा डिकलियर किया गया है तो इस हवाले से उनको हम वही वी वी आई पी सेक्यूरिटी देंगे जो कि पी एसल फाइनल के लिए टीम्स को दी गई थी इसमें हमें जीरो ट्रेफिक देनी है उनको रूट पर और उसके लावा रूट पर हम वही डप्लाइमेंट रखेंगे जो इस्टेट गेज के लिए होती है बी आई जी ट्रेफिक इमरान याकूब मिनहास ने कहा कि दुपहर दो बज़े से स्टेडियम से मुलहका रस्ते बंद कर दिये जाएंगे और शायकीन को मखसूस पार्किंग एरिया से शटल सर्विस के जरीए स्टेडियम पहुँचाया जाएगा बिटाई रेंजर्स के विंग कमांडर ब्रिगेडियर शाहिद ने कहा कि स्टेडियम के अंदर जाने के लिए गेट्स पर चेकिंग के लिए बूस बड़ा दिये गए है ताकि लोगों को ज़्यादा देर तर गेट पर ना रुकना पड़े जो हमारे स्टेडियम के बूस हैं तमां स्टेडियम के गेट्स के उपर वो नंबर अफ बूस जो है ऑन इच्टेडियम गेट वो भी हम इंक्रीज कर रहे हैं कि जो हमारे इसी तरह हमने PCV से रिक्वेस्ट की है कि इनका जो TCS का स्टाफ है जो टिकेट्स वेरिफिकेशन करता है उसका नंबर इंक्रीज कर दिया जाए तो वी बिल ट्रायार बैस्ट के इंचालला हर जो स्टेडियम गेट है उसके उपर हम तीम से चार बूत रखें पर इस मौके पर अवाम से अपील की गई कि वो सिक्यूरिटी प्लाइन को यकीनी बनाने के लिए कानून नाफिस करने वाले इदारों के साथ भरपूर तावन करें पाकिसान क्रिकेट टीम के हैड कोष मिक्लाइकर का कहना है कि हमारा स्कॉर्ट काफी मदबूत है हर खिलारी के पास अतनी 11 खिलारी में आने का मौका है नेसे सेडी में मीडिया से बात चीद करते हुए मिक्योर्टर ने कहा कि कराचे में क्रिकेट का बेस्तरी माहल है काफी अर्से बाद यहां क्रिकेट हो रही है उन्हें ने कहा कि नाजवान खिलारी के लिए होम ग्राउंड पर क्रिकेट केलना बहुत खास है अगर हमारी टीम 150 और 30 स्कोर कर लेती है तो हमारी बॉलिंग इतनी मखबूत है कि हम इसका दिफा कर सकते हैं मुहमद हफीज के हवाले से मिक्योर्टर का कहना है कि हफीज टीम के दर्वादे बन नहीं हुए उनका इंतखाब एक रोजा माच्व हो सकता है और नाजवी ना मोर्सम की सुरते हाँ लेकिन इस चोड़ी सी बेक के दाद हमारे साथ रहेगा आपार देखाब जाओ मेहितना मास्वाइब के मताफिका इंड चाफिस खंटे के दौराल मुलके देशतर एलाकों में मासंद पश्क जब के जुनूबी और वस्ती लाकों में गर्म रहेगा आज शहीद बेन जिराबाद में ज़्यादा से ज़्यादा चाफिस खंटे के साथ गर्म तरीन मकामदा मुखलिशारों के देश खंटे के तफ्सील कुछ यू है इस्तामबाद 16 डिगरी सेंटीग्रेट कराची 22 लाहर 30 पिशावर 14 चुटा 9 किलिगत 17 मरी 11 मुलतान 22 मुझवपराबाद 12 और कोईटा में ज़ज अरारत 8 डिगरी सेंटीग्रेट कहा नासम की सब्सक्राइब के साथ की खबर नामा एक्षिताम पजीर हुआ सुबैर रहमेद सजीती और आलिया कैसर को न्यूस्कीम के हम लादी जैजासत मज़ीद खबर अप्डेट के लिए हमारे साथ में झाल वो तूज यज थे खबर व्याद की खबर वरोग और नामा इन यूणिब के खबर प्रसदेंग्रेट की खबर वह सुबर्ट याद़ झाल में जर वह सुबर खबर प्रसदाने नवर आल उकार नामा इना दोट तर, दोजू अनल गूजू खबर शूशू आलिए This time check is brought to you by Zong. A new offer, a new dream, with Zong 4G.